तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं ITIMason Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेस के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं ITIMason Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो, तो यह कोर्स एक वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम का कोर्स है। तो यह एक ऐसा ट्रेनिंग कोर्स है जिसमें मेसनरी का जो काम होता है वो सिखाया जाता है। तो मेसनरी का काम होता है बिल्डिंग्स, वॉल्स, फ्लोर्स और अदर प्रकार की जो कंस्ट्रक्शंस होती हैं उनके एलिमेंट्स को बनाने के लिए किया जाता है। तो मेसन का काम का मुख्य उद्देश्य है वो ब्रिक्स, ब्लॉक्स या स्टोन्स को एक दूसरे के साथ सही तरीके से अरेंज करके वॉल्स, फ्लोर्स और अदर प्रकार के जो स्ट्रक्चरल एलिमेंट्स होते हैं उनको क्रिएट करना होता है। तो अगर आपसे मैं बात करूं इस कोर्स के बारे में तो यह कोर्स स्टूडेंट्स को कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज में मेसन वर्क करने के लिए ट्रेनिंग को प्रोवाइड करता है। तो इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को कंस्ट्रक्शंस के बारे में जो जानकारी होती है वो दी जाती है। तो मेसनरी टूल्स और जो टेक्निक्स होती हैं वो भी इसके बारे में स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता है। तो प्रैक्टिकल की जो नॉलेज होती है वो तो आपको काफ़ी अच्छे से इस कोर्स के माध्यम से दी जाती है। इसके साथ ही ITIMason Course के दौरान स्टूडेंट्स को कंस्ट्रक्शंस, ब्लूप्रिंट्स और ड्राइंग पढ़ना, मेजरमेंट्स लेना और सही तरह से ब्रिक्स और ब्लॉक्स को अरेंज करना भी सिखाया जाता है। और अगर आपसे मैं बात करूं इस कोर्स के ड्यूरेशन की तो इस कोर्स का जो ड्यूरेशन है वो सिक्स मंथ से लेकर दो वर्ष के बीच हो सकता है। तो इस ट्रेनिंग कोर्स को पूरा करने के बाद स्टूडेंट्स को मेसन रिलेटेड जो जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं वो स्टूडेंट को मिल सकती हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 10th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 10th की जो क्लास है उसे आपको फिफ्टी परसेंटेज मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और अगर आप चाहो तो आप इस कोर्स को 12th की क्लास को पास करने के बाद भी दोस्तों आप कर सकते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप मैसन बन सकते हो, आप कंस्ट्रक्शन वर्कर बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो सुपरवाइजर की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो आप खुद का भी जो बिजनेस है उसे भी आप चालू कर सकते हो। तो जैसा सब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो।
तो इस कोर्स में आप introduction to masonry, basic tools and equipment, foundations and footings, types of bricks etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे ITIMason Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।